Welcome back guys तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल collection today में गाइस। तो आज हम बात करेंगे Fighter मूवी के बारे में। तो जैसे कि आपको पता ही है कि इस मूवी को पहले रिलीज़ किया जाना था 2023 में अगस्त के महीने में, बट अगस्त में जो है कि ऑलरेडी सारी बहुत सारी मूवी आ रही हैं, जिनमें कि आपको पता है कि Gadar two, Animal, O M G two और जेलर जैसी मूवी आने की वजह से इस मूवी की जो डेट है वो पोस्टपोन्ड कर दी थी मेकर्स ने। और इस मूवी को अब जो रिलीज़ किया जाएगा वो किया जाएगा 2024 में 25 जनवरी को, क्योंकि 26 जनवरी को तो आपको पता ही है कि बहुत ही बड़ा अपना इंडिया में महोत्सव होता ही है, तो उसी मौके पर इस मूवी को रिलीज़ किया जाएगा। क्योंकि ये जो मूवी है वो अपने यानी कि कंट्री के यानी कि देश की एक वैसी मूवी है जिसमें कि जैसे कि गदर मूवी थी, बिल्कुल आप मान सकते हैं कि ये जो गदर मूवी है ना उसी के जैसी इसमें स्टोरी लाइन रहने वाली है। वैसे अभी तक जो है कि इस मूवी की स्टोरी लाइन को रिवील नहीं किया गया है। बात करें इस मूवी के budget की तो काफ़ी ज़्यादा शानदार मूवी का budget है। और भाई Hrithik Roshan है तो budget तो होना ही चाहिए, क्योंकि उसमें एक्शन देखने को मिलेगा और एक्शन जब सीन्स होंगे तो उसमें भाई budget का तो खर्चा आएगा ही। और Hrithik Roshan के साथ साथ आपको जो है कि अहम किरदार में दीपिका पादुकोण नजर आएंगी और वहीं Anil kapoor भी देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ बात करें तो इसमें सुनील ग्रोवर जी भी, यानी कि करण ग्रोवर जो हैं उनका भी जो है कि अहम किरदार रहने वाला है इस मूवी में। तो ये तो हैं इस मूवी के starcasts. और budget है मूवी का लगभग 300 करोड़, तो आपको पता ही है कि मूवी का जो budget हाई है, तो इसलिए इसमें विजुअल ग्राफिक्स और भी बहुत सारी, और भाई म्यूज़िक की बात करें तो विशाल शेखर ने दिया है इस मूवी में म्यूज़िक, जो कि काफ़ी शानदार है। और सिद्धार्थ आनंद ने इस मूवी की स्टोरी को जो है कि लिखा है और डायरेक्ट भी उन्हीं ने ही किया है और प्रोड्यूस मतलब सब कुछ उन्हीं ने ही किया है। तो ये मूवी जो है कि काफ़ी शानदार हो रहने वाली है और हो सकता है कि ये मूवी 2024 की one of the biggest grosser बन सकती है, क्योंकि इस मूवी में बहुत सारा कुछ मिलेगा आपको देखने को जो ऑडियंस को आज के ज़माने में पसंद है। तो भाई ये थी आज की अपडेट कि इसका जो पोस्टर है वो अगस्त में रिलीज़ होने वाला है जल्द ही। तो अगर आप Hrithik Roshan सर के फ़ैन हैं तो वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा, ताकि आपको ऐसी सारी अपडेट्स देने में मुझे खुशी मिल सके। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।